साथ बजे बेगुस्राइके साहएपुर कमाशा से पस्चिम रेलबे ट्रैक पर एक अग्याद यूबक का शम मिलने की सूच न मिली घटना के संबन में पर्त्यक्ष दर्स्वी ने बताया कि वे लोग अपने खेतों में काम करने जा रहे थे जो वे लोग रेलबे ट्रैक के बीचो भी शब को देखा तो तुरंत इसके सूचन शुरू हो गया जिसके बाद उनके परिजनों को घटना की सूचना दी गई मिर्तक यूबक की पैचान खगरिया जिले के आवास बोड निवासी राजेस मैतों के 22 बर से पुत्र रोशन कुमार के रूप में की गई है रासम दिली में रहता था वो अपने भाई बेन के साथ अपना मुन्नन करवाने के लिए दिली से हाली में गाँ आया था मुन्नन 27 नमंबर शुकरवार को हुआ मुन्नन करके घराने के करम में यूबक मुंगीर घाट से लापता हो गया उनके परिजनों ने उन्हें बहुत खोजने की कोस्तस के लेकिन वे नहीं मिला फोन करने पर उसका मुबाइल बारगार स्विच वाप बता रहा था वही सुबर जब पुलिस के हाथ फोन लगी ही तो उनके परीजनों को इस सम्मन में जानकारी मिल पाई जिसके बाद उनके परीजन घटनास्तर पर पहुँचे और सब की पहचान की गई घटनास्तर पर कोराम मचा हुआ है मिर्तक के पिता राजस मैतो ने बताया कि किसी ने उनके वेटे की हत्या करके रेलवे ट्रैक पर फैंक दिया है मिर्तक रोशन छे भाई बहन था जिसमें मिर्तक सबसे बड़ा था वही अस्थान ये थाना साहिप पिर कमाल ने ततकाल घटना की सूशना खगडिया जियार्पी को दिया वही घटनास्तर पहुँचकर खगडिया जियार्पी ने घटनास्तर कर जाय जालिया और बाद में शब को पुश्ट माटम के लिए बेगु सराई भीज दिया वही इस समन में थाना परवारी सुदिन राम ने बताया कि शब रेलवेट टेक के बीचो बीच रखा था इसे ये ग्यात होता है कि ये मामला सुसाइट का है या फिर किसने ने हत्या कर फेक दिया है फिलाल मामली की जान चल रही है वीड़ोस बिहार के लिए बेगु सराई से सुमन सौरप करिपूफ टंक बाद में कॉल किया कि हम आ रहे मुरना में मुंगेर घंट अया मेरे साथ मुंगेर घंट अWhen पुलिस लोग ता आकको कब सुचने मिला थें लडंगा यहाँ सोगügen सुभाँ Evet कर दो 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 एक लो हो लो लो करो बारा है